आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
तो देखो क्वेश्चन में कहा गया the following table shows different plans offered by a lender. Type of interest हमें गिवन है और rates of interest applicable during first, second और थर्ड ईयर गिवन है। रेट ऑफ इंटरेस्ट की बात करें तो इंडिविजुअल इंटरेस्ट है फर्स्ट, सेकंड और थर्ड ईयर के लिए। टाइप ऑफ इंटरेस्ट की बात करें तो देखो सी आई और एस आई से रिप्रेजेंट किया गया है। एस आई का मतलब सिंपल इंटरेस्ट और सी आई का मतलब कंपाउंड इंटरेस्ट गिवन है हमें। प्लान्स की बात करें तो A B C D and E plans है हमारे पास। क्वेश्चन कह रहा है if the amount borrowed by a person under plan B and a plan C are in the ratio of sixteen is to thirteen, rate of interest applicable during the first year under plan B and D is same. B और डी प्लान का जो फर्स्ट ईयर का जो इंटरेस्ट है वो सेम है, तो डी का देखो seven is to one by two percent है, तो बी का भी seven is to one by two percent ही होगा। पूछ रहा है then what is the ratio of interest payable under these plans at the end of second year. दूसरे साल के एंड में जो इंटरेस्ट पे करेंगे उनका रेशियो कितना है, बी और सी स्कीम की बात करें तो देखो ये बी स्कीम की बात करेंगे या सी स्कीम की बात करेंगे। सबसे पहले प्रिंसिपल की बात कर लेते हैं। प्रिंसिपल का जो रेशियो गिवन है वो sixteen is to thirteen given है, तो हम सिक्सटीन एक्स इसका प्रिंसिपल मान सकते हैं और इसका थर्टीन एक्स प्रिंसिपल हो जाएगा फिर, ठीक है। इंटरेस्ट की बात कर लेते हैं हम, देखो interest payable after two years कितना होगा, एक तो फर्स्ट ईयर का इंटरेस्ट, एक प्लस सेकंड ईयर का इंटरेस्ट, यहाँ पर भी फर्स्ट ईयर का इंटरेस्ट प्लस सेकंड ईयर का इंटरेस्ट। अगर फर्स्ट ईयर का इंटरेस्ट की बात करें Plan B का तो वो कितना हो जाएगा, प्रिंसिपल देखो सिक्सटीन एक्स है, उस पर इंटरेस्ट कितना मिल रहा है देखो seven is to one by two percent मतलब फिफ्टीन बाई टू परसेंट, और फिफ्टीन बाई टू परसेंट को हम कह सकते हैं फिफ्टीन बाई टू हंड्रेड, क्योंकि परसेंट का मतलब डिवाइड बाई हंड्रेड होता है। टू से काट दे तो ये हंड्रेड टाइम्स चला गया, ये एट टाइम चला गया। Eight x into five fifteen करेंगे तो कितना आएगा, वन ट्वेंटी एक्स आएगा, और डिवाइड बाई हंड्रेड है तो हम कह सकते हैं कि one point two zero x जो है हमारे पास फर्स्ट ईयर का इंटरेस्ट आ गया। अब हम सेकंड ईयर का इंटरेस्ट की बात करेंगे तो देखो रेट ऑफ इंटरेस्ट जो है वो कंपाउंड इंटरेस्ट है हमारे पास, तो सेकंड ईयर का प्रिंसिपल कितना हो जाएगा, एक तो सिक्सटीन एक्स प्रिंसिपल था प्लस जो फर्स्ट ईयर का ब्याज है वो भी प्रिंसिपल बन जाएगा one point twenty x, two zero x, जो कि कितना हो गया सेवन पॉइंट टू जीरो एक्स। और इस पर देखो इंटरेस्ट कितना मिल रहा है हमें, उसकी बात कर लेते हैं six is to one by four percent मतलब कि twenty five by four percent, जो कि कितना हो जाएगा हमारे पास twenty five divide by four hundred, twenty five divide by four hundred हो गया, ठीक है। अगर हम डेसिमल रिमूव कर दें तो नीचे दो जीरो लगा देंगे, एक जीरो से एक जीरो कैंसिल आउट कर सकते हैं, फोर्टी फोर से ये टेन टाइम्स चला गया, और इसकी बात करें अगर फोर से काटें तो ये कितना टाइम्स जाएगा, फोर्टी थ्री टाइम्स चला जाएगा। फोर्टी थ्री इंटू ट्वेंटी फाइव करेंगे तो हमारे पास कितना आएगा वन जीरो सेवन फाइव, और एक्स है उसके साथ डिवाइड बाय, देखो नीचे डिवीजन में तीन जीरो है तो तीन पॉइंट के बाद हम डेसिमल लगा सकते हैं, तो one point zero seven five x आ गया हमारे पास।
तो टोटल इंटरेस्ट कितना हो जाएगा, total interest is equal to one point two zero x plus one point zero seven five x, दोनों को ऐड कर देंगे तो हमारे पास कितना आएगा, two point two seven five x आ जाएगा। अगर हम बात करें स्कीम सी के लिए बात कर लेते हैं, फर्स्ट ईयर का इंटरेस्ट कितना होगा, देखो eight is to three by four percent, मतलब कि कितना हो गया thirty five by four percent, और thirty five by four percent किसका, प्रिंसिपल का, प्रिंसिपल थर्टीन एक्स है यहाँ पर, तो यहाँ पर इंटरेस्ट कितना हो जाएगा फर्स्ट ईयर का, थर्टीन एक्स का thirty five divide by four percent, मतलब कि डिवाइड बाय फोर हंड्रेड कर देंगे। अब देखो thirty five multiply by thirteen divide by देखो फोर परसेंट है, तो thirty five divide by four hundred और मल्टीप्लाई बाय थर्टीन है। अगर हम बात करें फाइव से काट दे इसे तो ये तो सेवन टाइम्स चला गया और ये एट्टी टाइम्स चला जाएगा, तो थर्टीन इंटू सेवन कितना हो गया, देखो नाइन्टी वन एक्स और डिवाइड बाय एट्टी हो जाएगा। Ninety one x divide by eighty को हम कितना लिख सकते हैं, one point one three seven five x. अगर बात करें सेकेंड ईयर का इंटरेस्ट, देखो सिंपल इंटरेस्ट है, जो स्कीम सी का जो प्लान सी जो है वो सिंपल इंटरेस्ट ऑफर करती है, तो यहाँ पर देखो five is to one by four percent है सेकंड ईयर का इंटरेस्ट, तो यहाँ पर प्रिंसिपल थर्टीन एक्स ही रहेगा, सिंपल इंटरेस्ट है इस वजह से। थर्टीन एक्स पर देखो इंटरेस्ट कितना मिलेगा हमें, हमें गिवन है rate of interest five is to one by four percent, मतलब twenty one by four percent, तो twenty one divide by four hundred हो जाएगा, twenty one divide by four hundred, thirteen into twenty one करेंगे तो टू सेवेंटी थ्री आएगा, two seventy three x divide by four hundred. Simplify करेंगे तो हमारे पास कितना आएगा, zero point six eight two five x आएगा। तो दोनों को ऐड कर देंगे तो यहाँ पर भी टोटल इंटरेस्ट हमारे पास आ जाएगा, कितना हो जाएगा देखो वन पॉइंट, दोनों को ऐड करेंगे, जब दोनों को हम ऐड करेंगे तो हमारे पास कितना आएगा वन पॉइंट एट टू, तो हम कह सकते हैं यहाँ से इंटरेस्ट कितना मिल गया, one point eight two x मिल गया हमें। अब देखो रेशियो पूछ रहा है हमसे बी और सी का जो interest payable है टू इयर्स के बाद, बी का ऊपर लिखेंगे और सी का नीचे। बी की बात करें तो देखो two point two seven five है, two point two seven five x divide by क्या करेंगे देखो, अगर हम बात करें डिवाइड की तो डिवाइड में सी का जो इंटरेस्ट है वो लिखेंगे, तो सी का इंटरेस्ट की अगर हम बात करें तो कितना है, one point eight two x है, one point eight two x है। यहाँ एक्स से एक्स कैंसिल आउट कर देंगे तो हमारे पास कितना बच गया, two point two seven five divide by one point eighty two. अगर हम डेसिमल रिमूव करें तो ऊपर मल्टीप्लाई बाय हंड्रेड कर देंगे तो ये डेसिमल रिमूव हो गया। उसके बाद यहाँ से डेसिमल रिमूव करना है तो नीचे तीन जीरो ऐड करनी पड़ेंगी, तो दो जीरो से हमने दो जीरो काट दी, हमारे पास जो रेशियो आ गया वो कितना आ गया, two two seven five divide by one eight two zero आ गया। अब देखो सबसे पहले अगर हम इसे फाइव से काट दे तो ये कितना टाइम चला जाएगा, देखो फोर, फाइव से काटेंगे तो देखो थ्री टाइम्स चला गया। उसके बाद देखो तीन बच गया तो सिक्स टाइम चला जाएगा, टू बच गया तो four time, three sixty four time चला गया। अगर यहाँ बात करें इसे फाइव से काट देंगे तो फोर फाइव फाइव टाइम्स चला जाएगा। इसके बाद देखो अगर हम इसे काटें, हम काट सकते हैं दोबारा फोर से भी काट, फोर से नहीं कटेगा, अभी ये कटेगा। देखो थर्टीन से काट देते हैं, थर्टीन से काटेंगे तो देखो थर्टीन टू जा ट्वेंटी सिक्स, वन जीरो फोर आ गया तो एट टाइम्स चला जाएगा। इसे थर्टीन से थर्टीन थ्री जा थर्टी नाइन सिक्स बच गया तो थर्टीन फाइव जा सिक्सटी फाइव होता है। अब सेवन से काट देंगे तो ये फोर टाइम्स चला गया और ये सेवन से फाइव टाइम, तो रेशियो जो हमारे पास आ गया वो कितना आ गया, फाइव रेशियो फोर आ गया। तो हमारा आंसर कितना हो जाएगा, फाइव रेशियो फोर। अब देखो फाइव रेशियो फोर जो हमें फोर्थ ऑप्शन में गिवन है, so option four will be correct answer to this question. Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।